हेलो फ्रेंड, आज मैं बनाएँगे आलू मसाला पापड़ी रेसिपी, जो कि बहुत झटपट से बन जाती है, बहुत ही क्रिस्पी ये बनने वाले हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है इनको बनाने में। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इधर हमने मिक्सर जार ले लिया है और इसमें हम डालेंगे अभी एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ, दो ग्रीन चिली लिए, छः से सात लहसुन की कली लिए, इनको मिक्सर जार में डाल देंगे अभी। उसके बाद डालेंगे एक चम्मच जीरा साबुत। उसके हमने इधर मीडियम साइज़ के दो आलू लिए हैं, कच्चे इनको रफली कट कर लिया था इस तरीके से और इनको क्लीन कर लिया था कट करने के बाद। इसके बाद मिक्सर जार में अभी डाल देंगे इनको और कवर करके इसको पीस लेंगे। बिल्कुल भी पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही पीस लेना है, इसका पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। इधर हमने पेस्ट इसका बनाकर रेडी कर लिया है, आप देख सकते हो। इसे ना बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। उसके बाद डालेंगे रेड चिली फ्लेक्स आधी चम्मच इसमें। आप यहाँ पे रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हो। अजवाइन डाल देंगे आधी चम्मच। उसके बाद डालेंगे कलौंजी आधी चम्मच। धनिया पाउडर डाल देंगे आधी चम्मच। उसके बाद गरम मसाला डालेंगे एक चौथाई चम्मच। आमचूर पाउडर डाल देंगे आधी चम्मच। हल्दी पाउडर डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छी रंगत आने वाली है, कलर भी बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद डालेंगे सफ़ेद तिल। आपके पास ब्राउन तिल है तो वो भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। उसके बाद डालेंगे कसूरी मेथी दो चम्मच भरकर। इससे ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है पापड़ी में। कसूरी मेथी से दो चम्मच भरकर ऑयल डाल देंगे। आप चाहो तो घी भी यहाँ पे यूज कर सकते हो, घी भी डाल सकते हो ऑयल की जगह पे। उसके बाद डालेंगे एक कटोरी भरकर हमने गेहूं का आटा लिया है, इसको डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मसाले के साथ इसमें मिक्स कर देंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, ओनली ये आज जो हमने आलू लिए थे पीस के, इससे ये आटा लगकर रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा आटा और डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे। इसका हार्ड डो लगाकर रेडी करना है, एकदम जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं उस तरीके का नहीं लगाना, थोड़ा सा हार्ड लगाना है। और पानी बिल्कुल भी नहीं लगने वाला है इसमें, जो हमने मसाला बनाया था उसी से ही आटा लगकर रेडी हो गया है। इधर आटा लगाकर रेडी कर लिया है, आप देख सकते हो इतना एकदम टाइट सा आटा लगाकर रेडी किया है। और अभी इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। अगर आप जल्दी थोड़ा सा टाइम नहीं है आपके पास तो आप 5 मिनट इसे रेस्ट पे छोड़ के उसके बाद बना सकते हो। इधर 10 मिनट हो गए हैं, उसके बाद थोड़ा सा इसको गूँथ लेंगे इस तरीके हाथ से मसल लेंगे, बड़ी सी इसकी लोई तोड़ लेंगे आटा की। उसके बाद चकला ले लेंगे, उस पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और इसकी लोई बनाकर रेडी कर लेंगे।
थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है पटा में भी और बेलन में भी, दोनों में, क्योंकि ये चिपके ना, ताकि इनमें थोड़ा थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और इसको बेल लेंगे। इसकी बड़ी सी रोटी हमें बेल कर रेडी कर लेनी है। ना ज़्यादा पतली बेलनी है, ना ही ज़्यादा मोटी बेलनी है, बस मीडियम साइज़ की इसकी थिकनेस रखनी है। साइड से ही ऐसे फट रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इसको इधर स्पून ले लेंगे जो हम मैगी वगैरह वगैरह नूडल्स वगैरह खाते हैं वो वाली। इससे थोड़ी थोड़ी जगह छोड़ते हुए इसके होल्स बना देंगे, ऐसी डिजाइन सी बना देंगे ताकि ये फूलेगा नहीं और एकदम पापड़ी बहुत अच्छी बनकर रेडी हो जाएगी। होल्स बनाकर रेडी कर लिए हैं। उसके बाद गिलास ले लेंगे या फिर कटोरी, उससे पीस छोटे छोटे कट करने हैं इस तरीके से। बहुत इजीली ये कट हो जाते हैं, इस तरीके से काट लेने। एक बार में जितने पीस बनते हैं उतने कट कर लेने। दोबारा फिर ये एक्स्ट्रा जो आटा बचा हुआ उसे हटा देंगे, इसको फिर से यूज कर लेंगे दोबारा से। और इसी तरीके से सारे बनाकर जो हमें आटा बचा हुआ है सारे इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। आप लोग देखो कितनी इजीली ये बन गई हैं और होल्स दिख रहे हैं अच्छे से। और अभी हम प्लेट में इसको रख देंगे जितने बनाए हुए हैं, और सारे इसी तरीके से हमने बनाकर रेडी कर लिए हैं इस पापड़ी को। इधर ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। गैस को एकदम स्लो कर देंगे। उसके बाद एक एक करके डाल देंगे, जितना स्पेस होगा कढ़ाई में एक साथ उतने हम डाल देंगे। गैस को स्लो ही रखना है, उस पर ही हमें पापड़ी को सेकना है, तभी ये अच्छे से सेक पाएंगे, नहीं तो अंदर ही कच्चे रह जाएंगे अगर गैस को हाई पे कर देंगे तो। उलट पुलट करके अच्छे से कलर आने तक, हल्का सा गोल्डन कलर आने तक इनको पका लेना है। बहुत ही झटपट से ये नाश्ता बनकर रेडी हो जाता है। चाहे शाम की चाय के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हो, एक महीने तक स्टोर कर सकते हो, ये ख़राब भी नहीं होगा नाश्ता। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी। सारा नाश्ता सीख कर रेडी हो गया है पापड़ी हमारी। अभी इनको निकाल लेते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।